Hi guys, good morning. आज मैं आ गया हूँ आप लोगों के लिए एक और नई वीडियो लेकर के। तो बहुत सारे मेरे छोटे भाई ऐसे हैं, वो सवाल करते हैं कि भाई हमारा जो body type है वो endomorph है, ectomorph है, हमें समझ नहीं आ रहा हम क्या करें। मतलब उन्होंने ये मान लिया है कि body type है ऐसा है तो हम कुछ कर ही नहीं सकते। और कुछ बेवकूफ़ लोगों ने भी यूट्यूब में आकर के इस तरह की घटिया घटिया बातें की हैं कि क्या ही कहें। सो, आज मैं उन लोगों को भी आड़े हाथ लेने वाला हूँ और थोड़ा सा आपका डाउट क्लियर करूँगा कि क्या प्रॉब्लम है ये। सो, ये body type के झमेले में ना काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं। तो मैं आज आपको क्लियर कर दूं कि ये जो तीन body type हैं, केवल body type अगर रियलिटी में बताऊं तो केवल तीन body type नहीं होती हैं, हर आदमी की body type अलग अलग होती है, हर इंडिविजुअल अलग होता है। ये तीन कैटेगरी जो खाली बना के रखी हुई है, ectomorph, endomorph और मीजोमॉर्फ की, खाली वहीं तक सीमित नहीं है body type. ये जो तीन body type हमने दे दिए हैं ये तो इंसानों का आविष्कार है। ऐसा ही भगवान से नहीं आ रहा है कि बेटा तुमको हम वरदान दे रहे हैं, केवल तुम इन्हीं तीन body type में रहोगे जीवन भर, ऐसा कुछ सीन नहीं है। अगर मैं बात करूँ रियलिटी की तो body type जैसा कुछ होता ही नहीं है। Body type does not exist. अब इनमें से जो है वो जेनेटिक्स हटा दो, उनके ऊपर मैं आगे आऊँगा। तो मैं बताऊँ, अगर कोई आदमी मोटा है, कोई भी इंसान मोटा है तो उसे कह देते हैं प्यार से endomorph. कोई भी आदमी पतला है तो उसे प्यार से कहते हैं ectomorph. और कोई आदमी मस्कुलर है उसे हम प्यार से कहते हैं मीजोमॉर्फ। अब ऐसा कुछ नहीं है कि कोई जेनेटिकली ectomorph हो जाएगा या जेनेटिकली मीजोमॉर्फ हो जाएगा या जेनेटिकली endomorph हो जाएगा, नहीं, ये body type है। मैं एक आदमी हूँ, ठीक है, मैंने खाना खाया दबा करके, दबा करके खाना खाया, अभी मैं एंडो मीजो मिक्स हूँ, मैं endomorph बन जाऊँगा कंप्लीट। फिर मैंने खाना पीना छोड़ दिया, ठीक है, छोड़ ही दिया, मैं खाली लिक्विड पीता रहा दस दिन तक, तो एकदम हड्डियाँ दिखने लगेंगी, तो मैं वो ectomorph बन जाऊँगा। ऐसा नहीं होता कि आपका एक body type है और आप उसी में अपनी ज़िंदगी गुजारेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं होता। body type आप जब चाहें तब अपना चेंज कर सकते हैं। तो वही बात, ये body type जो होते हैं ये जीन्स पे बेस्ड नहीं होते हैं, ये हैं कॉम्पोजिशन पे बेस्ड। आप कितने मोटे हैं उस स्टेट पे क्या कहलाएंगे, आप मोटे हैं तो आप उस समय endomorph कहलाएंगे। ये आपका पूरा भविष्यवाणी नहीं होगी कि आप आकाशवाणी हो गई कि आप endomorph ही रहेंगे ना, ऐसा नहीं होता। आप उस टाइम के लिए endomorph होंगे जब तक आप मोटे हैं। So body type can be very easily changed. कई लोगों के मन में ये भी मिथ रहता है कि ऊपर से हमें वरदान मिल गया कि हम तो ectomorph है तो जीवन भर हमारा टाइप ectomorph ही रहेगा। नहीं यार, वो एक टेम्प्रेरी कंडीशन होती है बॉडी की। सो फिर से वही बात कि जेनेटिकली इसमें कोई रोल नहीं है कि जेनेटिकली ही हम ये है, आ, ये body type जो मिलता है वो हमें जेनेटिकली ही मिलता है और हम उसे बदल ही नहीं सकते हैं, वही हम ectomorph है तो ज़िंदगी भर ना। ये खाली तीन कैटेगरी समझ लो आप इसको, मस्कुलर मतलब कि चौड़ा आदमी, मोटा आदमी और पतला आदमी, ख़त्म बात, यहीं तक है सोमैटोटाइप्स का खेल। अब कुछ लोग कहेंगे कि endomorph लोगों के तो जेनेटिक्स ही ऐसे होते हैं कि वो लोग पतले नहीं हो सकते हैं या उनके सिक्स पैक एब्स नहीं निकलते। देखिए देखिए irrespective of the body type, आपका body type कुछ भी हो, चाहे आप एंडो हो, मीजो हो, एक्टो हो, देखिए अब इनमें भी दो लोग आते हैं, एक होते हैं जेनेटिकली ब्लेस्ड और एक होते हैं जेनेटिकली कर्स्ड। तो अगर आप जेनेटिकली कर्स्ड हैं उस कंडीशन में आपके जीन्स आपका साथ नहीं देते हैं आपको पतला होने में। अगर आप एक रेगुलर endomorph हैं तो आप बिल्कुल आसानी से पतला हो सकते हैं। जो जेनेटिकली कर्स्ड लोग होते हैं वो एक परसेंट होते हैं, बहुत रेयर पॉपुलेशन होती है उनकी जो मतलब हो ही नहीं सकते पतला चाहे जो कर लें। तो उसमें आप body type को क्यों दोष दे रहे हो? ऐसा नहीं है कि endomorph पतले नहीं होंगे। मैं अभी आपके सामने हज़ारों transformation ऐसी कर दिखा दूंगा जिसमें लोग बहुत बढ़िया सिक्स पैक ऐब लेकर के आए हैं। एक zeeshan lakha का ही transformation आप देख लीजिए, उन्होंने अपना body type endomorph से चेंज करके मीजोमॉर्फ में लेके गए हैं। फिर कुछ लोग कहते हैं endomorph पॉसिबल नहीं और एक आध लोगों को दिखा देते हैं। दोस्त अगर तुम उस एक आध को दिखा रहे हो ना तो वो जेनेटिकली कर्स्ड वाले मामले में आता है, बहुत ही ज़्यादा रेयर पॉपुलेशन में आता है। इसका मतलब ये नहीं कि सभी endomorph जो मोटे लोग होते हैं वो कभी एब्स निकाल ही नहीं सकते, ये गलत बात है। और कुछ लोग होते हैं जेनेटिकली ब्लेस्ड जो कि आसानी से मसल गेन कर लेते हैं, आसानी से fat loss कर लेते हैं। इसमें भी उनके body type का कोई लेना देना नहीं है। ऐसा नहीं होगा कि मेरा body type तो ectomorph है इसलिए मैं ऐसा कर पा रहा हूँ, या मेरा body type तो इस तरह का है इसलिए मैं आसानी से पतला हो जा रहा हूँ। ना, आप जेनेटिकली ब्लेस्ड हो और आप भी बहुत रेयर हो, इसमें अभी आपके body type का कोई लेना देना नहीं है। body type मतलब खाली तीन चीज़, या तो बंदा चौड़ा है, मोटा है, पतला है, बस ख़त्म बात, और ज़्यादा कुछ नहीं है। इसको कॉम्प्लिकेट मत करो, this is very simple science. अब कुछ लोगों के जो है फैट आसानी से नहीं चढ़ता, वो जेनेटिकली ब्लेस्ड। कुछ लोगों के मसल मसल आसानी से चढ़ जाता है, वो भी जेनेटिकली ब्लेस्ड। कुछ लोगों के मसल आसानी से नहीं चढ़ता, जेनेटिकली कर्स्ड। कुछ लोगों के मसल आसानी से चढ़ जाता है लेकिन साथ में बहुत सारा फैट चढ़ जाता है, फिर आसानी से लूज़ नहीं होता, जेनेटिकली कर्स्ड। तो इसमें कोई body type का खेल नहीं है कि एंडो हो या मीज़ो हो या एक्टो हो। देखो दोस्त, कर्स्ड हो मतलब शापित हो, जेनेटिकली शापित हो तो ऐसा होता है। और इतनी आसानी से गिव अप मत करो, अभी आपको मालूम नहीं पड़ेगा आप जेनेटिकली शापित हो कि नहीं हो। एटलीस्ट आप अपने आप को तीन साल का टाइम दो। तीन साल की training के बाद ही, इंटेंस training के बाद ही आप ऐसा कह सकते हो कि आप जेनेटिकली ब्लेस्ड हो या जेनेटिकली कर्स्ड हो। आप खाली यूट्यूब में दो वीडियो देख करके कि उसने कह दिया फला के endomorph का तो कुछ हो ही नहीं सकता। endomorph में एक परसेंट रेयर पॉपुलेशन ऐसी है जो जेनेटिकली कर्स्ड है, उन लोगों का नहीं हो सकता, बाकी आप लोगों का बिल्कुल आसानी से पॉसिबल है। Please don't believe such people. So ये जो मैंने डिफरेंसेस बताए ये थे रियल लाइफ डिफरेंसेस जो कि किताबों से हट करके हैं। और ये सब चीज़ें कहाँ से आती हैं? ये तब आती हैं जब आप प्रैक्टिशनर बनते हो, not just the academics. I am practitioner of this art too. मैं गूगल पे एक रात पहले बैठ करके ये नहीं सर्च करता कि क्या नाम है ectomorph, क्या endomorph क्या, फिर वही बक देता हूँ यूट्यूब पे कि endomorph पतले हो ही नहीं सकते। यार थोड़ा इतने सारे क्लाइंट्स मैंने ट्रेन किए हैं तो तो आज मैं कह पा रहा हूँ कि yes, this is bloody hell possible. Body type is a myth, body type is bullshit. Body type का मतलब खाली ये होता है कि आपको कैटेगरी में रख दिया कि आप मोटे हैं तो आप endomorph हो गए, पतले हैं तो ectomorph हो गए। ऐसा नहीं है कि आप जीवन भर वही रहेंगे, वो टाइप है और कभी भी बदला जा सकता है। मैं फिर से वही सेम कर सेम बात कर रहा हूँ बार बार। अब बात करते हैं प्रॉब्लम्स की। जो लोग कहते हैं कि भाई मैं तो ectomorph हूँ, मैं तो पतला हो ही नहीं, सॉरी मेरा मसल ही नहीं चढ़ रहा है, तो देखिए, आप जो सो कॉल्ड ectomorph अपने आप को समझते हैं दोस्त, ऐसा कैटेगरी मत रखो। ectomorph मतलब तुम पतले हो, तुम्हें क्या करना है, खाना है। खाना कितना है, अपनी मेंटेनेंस कैलोरीज पता करो। मैं लिंक डाल दूंगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जा करके अपनी मेंटेनेंस कैलोरीज पता करो और उससे ज़्यादा खाओ, जिसे हम कहते हैं प्यार से कैलोरिक सरप्लस, उसमें खाना शुरू करो। लोग कहते हैं कि भैया मैं दबा के खाता हूँ लेकिन कुछ हो नहीं रहा। अरे दबा के खा रहे हो लेकिन कितना खा रहे हो दोस्त, मेजर करो। कई कई बार लोग इतना दबाते हैं कि मतलब पता ही नहीं चलता कि कहाँ मेंटेनेंस कैलोरीज के आसपास भी नहीं होते हैं। आपके एज हाइट के हिसाब से मान लीजिए आपकी मेंटेनेंस कैलोरीज पच्चीस सौ आई, आपके दबा के खाने के बाद भी बाईस सौ तेईस सौ कैलोरी मार्क पहुँच रहा है, तो कहाँ से काम चलेगा। अब देखिए, ऐसा नहीं है कि मेंटेनेंस कैलोरी का आइडिया जो है वो प्रैक्टिकल है, लेकिन वो मैक्सिमम लोगों पे काम करता है। ओवर नाइन्टी परसेंट लोगों पे मेंटेनेंस कैलोरी वाला तरीका काम करता है। अब जब सब पे काम कर रहा है तो आप भी फॉलो करिए। मैंने एक डिटेल में वीडियो बना करके रखी है नेचुरल बॉडी transformation करके, आप उसको जा करके चेक कर सकते हैं। उसमें मैंने स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस बताया है आप किस तरह से अपना मसल मास जो है वो बढ़ा सकते हैं, लीन मसल टिश्यू। और इसमें आपको इंटेंस training भी करनी है, heavy training, heavy compound movements को आप हैवी कंपाउंड लिफ्ट्स को इंक्लूड करिए किसी के गाइडेंस में अगर आप बिगिनर हैं। बिना इसके काम नहीं होगा। और एटलीस्ट तीन साल तो अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। बिना तीन साल आपको हंड्रेड परसेंट दिए आपको मालूम ही नहीं पड़ेगा आपका जेनेटिक पोटेंशियल क्या है, जेनेटिक लिमिट क्या है। पहले से ही रोना रोना मत शुरू कर दीजिए कि भैया मैं तो जेनेटिकली ही ectomorph हूँ, मेरा कुछ हो नहीं सकता है, या मैं जेनेटिकली ये हूँ वो। देखो दोस्त, केवल बहुत एक परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है, बहुत रेयर बताया ना, बहुत रेयर पॉपुलेशन ऐसी है जो एवरेज जेनेटिक्स से नीचे है, पुअर जेनेटिक्स वाली है। सो आप उस कैटेगरी में नहीं आते हो, आप जेनेटिकली कर्स्ड यानी कि जेनेटिकली शापित वाली में नहीं आते हो, इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं। सो रोना मत रो, be a fighter my friend, जाओ इंटेंस training करो, मेंटेनेंस कैलोरी से ज़्यादा खाओ। एक, एक ऐप है माई फिटनेस पैल नाम की, वहाँ से आप अपना कैलोरीज काउंट कर सकते हो। अगर मैंने उस वीडियो में बता रखा है अपनी में, लेकिन अगर आप नहीं देखना चाहते तो एक, एक ऐप है माई फिटनेस पैल करके, उसमें आप आ, क्या नाम है खाना डालोगे, वो बताएगा उसमें कितनी कैलोरीज। इस तरह से काउंट करो और मेंटेनेंस कैलोरी का मार्क क्रॉस करो अपना। और एक और प्रॉब्लम मैंने देखी है कि जो सो कॉल्ड अपने आप को ectomorph समझते हैं, तुम पतले हो भाई, तो पतले लोग प्रोटीन नहीं खाते हैं। ये दबा के खा रहा हूँ लेकिन क्या इंटेंस training भी कर रहे हैं, दबा के खा भी रहे हैं, लेकिन हाई प्रोटीन इंटेक नहीं है उनका। तो दोस्त प्रोटीन इंटेक अपना हाई करो। अब प्रोटीन इंटेक से मैं क्या, मेरा तात्पर्य है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ प्रोटीन इंटेक का कि आप डब्बा लेके आओ डब्बा खाओ, ज़रूरी नहीं है। दिन का आपको शुरुआत करते हुए प्रोटीन सौ ग्राम से शुरू करना है और अपने जो बॉडी वेट है ना उसके इंटू टू कर देना उसको। मान लीजिए आप अस्सी किलो के तो आप उसको इंटू टू करें एक सौ साठ ग्राम। तो इस तरह से आपको प्रोटीन, इतना प्रोटीन आपको लेना है दिन में ऑप्टिमम ग्रोथ के लिए। सो ये भी माई फिटनेस पैल में मालूम पड़ जाएगा कौन से खाने में कितना प्रोटीन है। प्रोटीन रिच डाइट लीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आप सप्लीमेंट से ही अपना प्रोटीन का रिक्वायरमेंट पूरा करें, आप कहीं से भी कर सकते हैं। सो, जो मेरे सो कॉल्ड ectomorph भाई हैं, अपना मेंटेनेंस कैलोरीज काउंट करो, उसे सरप्लस में खाओ, हैवी इंटेंस training करो किसी के गाइडेंस में, और प्रोटीन का इंटेक हाई रखो। अब आ जाते हैं हमारे endomorph दोस्त, जो अपने आप को सो कॉल्ड समझते हैं endomorph, हम जेनेटिकली ही ऐसे हैं, हमारा कुछ नहीं हो सकता। देखो दोस्त, नहीं है, तुम खाली मोटे हो।
तुम जेनेटिकली कर्ज नहीं हो, तुम जेनेटिकली शापित नहीं हो, तुम्हारे पुअर जेनेटिक्स नहीं है, अभी इस बात की कोई गारंटी नहीं है। तुम भी एटलीस्ट अपने आप को तीन साल का ट्रेनिंग एक्सपीरियंस दो, तीन तीन साल तक तुम अपना हंड्रेड परसेंट दो, उसके बाद ही तुम्हें पता चलेगा तुम्हारा जेनेटिक पोटेंशियल कितना है। उसके पहले ही तुम हार माने बैठे हो, ऐसा ना करो दोस्त। तुम भी अपनी मेंटेनेंस कैलोरीज पता करो, उससे 300-400 कैलोरी का डेफिसिट करना शुरू करो। मैंने इसके ऊपर भी डिटेल वीडियो बना करके रखी है, आप उसे भी जाके चेक कर सकते हैं। और इतनी जल्दी हार मारने हार मानने वाली बात नहीं है दोस्त। एक परसेंट पॉपुलेशन ऐसी है जिनके पुअर जेनेटिक्स हैं, जो जेनेटिकली शापित हैं। तुम उसमें से नहीं हो मेरे भाई, तुम उसमें से नहीं हो। सो, अपनी तशरीफ़ उठाओ, मेहनत करो, अपना एक्टिविटी लेवल भी बढ़ाओ साथ में। खाना तो कम कर देते हैं तीन सौ चार सौ डेफिसिट, फिर कहते हैं यार वो रिजल्ट नहीं दिख रहा है। देखो दोस्त, बैठे बैठे कुछ नहीं होगा। आपको पैसा कमाना है, उसके लिए भी आपको अपना पिछवाड़ा उठा करके ऑफिस में जाना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा, तभी आप पैसा कमा पाओगे, तभी आप अपने परिवार का पेट पाल पाओगे। तो मेहनत तो हर जगह है, तो बिना मेहनत तो कुछ हासिल ही नहीं होगा। तो get your ass in the gym और get yourself on the ground और the floor and keep moving. अब बैठे बैठे तो कुछ नहीं हो जाएगा, तो एटलीस्ट तीन साल तक अपना हंड्रेड परसेंट दो, अपना खाना कंट्रोल करो, बिंज ईटिंग बंद करो, तब जा कर के तो आपको रिजल्ट देखेगा। कुछ करोगे है नहीं, आप रोना रोना शुरू कर दोगे। भाई वो मैं फिर बता रहा हूँ, एक परसेंट लोग होते हैं जो नहीं हो पाते, जिनके एब्स नहीं, एब्स नहीं निकल पाते हैं। मैं आपके सामने हज़ारों ऐसे transformation दिखा दूंगा जो endomorph से अपना body type चेंज करके मीजोमॉर्फ में आए हैं या ectomorph में आ गए हैं। तो body type को आसानी से चेंज किया जा सकता है, यही मेरा पूरे वीडियो का पॉइंट है, पूरी वीडियो का मकसद है। Body type can be change easily. कई सारे लोग हैं जो अपना body type चेंज कर सकते हैं बड़े प्यार से, वो बहुत ही ज़्यादा रेयर, फिर से मैं वही बात कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा रेयर ऐसी पॉपुलेशन होती है, almost one percent of the population जो नहीं कर पाते हैं, जो जेनेटिकली ब्लेस्ड नहीं होते हैं, जेनेटिकली कर्ज होते हैं। आप उनमें से नहीं हैं, इसकी मैक्सिमम चांसेस हैं। तो घबराइए मत, मेहनत करिए और वो मेरी वीडियो देखिए, हो जाएगा। Body type is a myth, body type is bullshit, body body type is bro science. तो चलिए आज के लिए मेरा वीडियो यहीं तक था, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में। इस वीडियो को लाइक ना करिए, इस चैनल सब्सक्राइब ना करिए, लेकिन वीडियो को शेयर ज़रूर करिए उन लोगों के साथ जिन्हें ज़रूरत है, जो इन चूतिया यूट्यूबरों को देख करके अपनी धारणाएं बना के बैठे हैं कि भाई हम तो बचपन से ही ऐसे हैं, अब कुछ हो नहीं सकता हमारा, हम body type मतलब तो ये तो जेनेटिकली होता है, कोई endomorph आया है तो जीवन भर endomorph ही रहा, ऐसा नहीं होता दोस्त, बुलशिट। चलिए अगले मिलते हैं अगली वीडियो में, bye bye. Hi guys, good morning, mic testing one two three one two three one two three. इसकी माँ की।